तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज आप लोगों का वैसे तो हरिद्वार ज़िले का पहला भाग आना था, लेकिन आप लोगों की समस्याएँ जो रिवाइज को लेके है, सर पढ़ तो बहुत रहे हैं, याद भी कभी हो जाता है फिर भूल जाते हैं, कैसे कवर करें, कैसे सर मोटिवेट होएं, क्योंकि कल मैं कम जो आप लोग लाइव क्विज में कमेंट वगैरह करते हैं वो बाद में पढ़ लेता हूँ। उसमें बहुत से लोगों ने ये भी लिखा था सर मोटिवेशनल वीडियो चाहिए, थोड़ा मन नहीं लगता है। अब तो ये मान के चलिए कि आपने इस फील्ड में पैर रख दिया, पीछे तो हटने नहीं दूंगा, इतना तो तय है, पीछे नहीं हटोगे। अब यहाँ आप लोगों ने मतलब जब आप आ गए हो, तैयारी करने की सोच ली है, मन बना लिया, तो पीछे हटने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। पहली बात, आज आप लोगों को एक काम करना होगा, सब लोग करोगे, ध्यान से सुनना, हर किसी को ये काम करना है, ठीक है। एक लिस्ट बनाना अपने आसपास के लोगों की या अपने नोन लोगों की जो तैयारी करता है या जो तैयारी करता था या जो जिसको देख के आपने तैयारी करना शुरू किया, उसमें से ऐसे लोगों का नंबर निकालना जो सफल नहीं हुआ और कहीं और काम में लग गए। यानी मैं ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि दुनिया में, दुनिया में क्या उत्तराखंड में या कहीं पे भी ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो तैयारी करते हैं और लास्ट में उनको सफलता नहीं मिलती है। अब आप कहोगे सर ऐसे बहुत से लोग हैं, दो लाख लोगों ने फॉर्म भरा है तो सब तो निकलेंगे नहीं। देखिए होता क्या है, सफलता कोई जल्दी पा लेता है, कोई देर से पाता है। यानी सक्सेस किसी को जल्दी मिल जाती है, किसी को लेट मिलती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सक्सेस नहीं मिलती है। आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी, ये मान के चलिए। किसी ने अगर 20 साल की उम्र से 21 साल या 22 साल की उम्र से तैयारी शुरू की है, हो सकता है वो अट्ठाईस उनतीस साल तक जॉब पे लगे ही ना, और आप उसको देख के डिमोरलाइज हो जाएँ, आप कहें यार इसका इतने सालों से पढ़ रहा है, इसका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। और आपसे भी ऐसे बहुत से लोग मिलेंगे ऐसा कहने वाले। तो हमेशा उस इंसान को पकड़ो जिसने एक साल, दो साल, ढाई साल के अंदर जॉब निकाल ली और एक के बाद एक निकाल रहा है। तो पॉजिटिव हमेशा इंसान को पॉजिटिव एग्जाम्पल लेनी चाहिए, न कि नेगेटिव। हर किसी के साथ अलग-अलग कंडीशन है, हर किसी का कभी-कभी लक भी काम करता है। देखो एग्जाम हॉल में क्या होता है, आप घर से कितना पढ़ के गए हैं, आपको कितनी चीज़ें आती हैं, ये मायने नहीं रखती हैं। आपका वो दो घंटे का समय जो एग्जाम हॉल में आप बिताते हैं वो ज़्यादा काउंट करता है, ठीक है। हो सकता है आपको ऐसी चीज़ मिल जाए जो सिर्फ आपने पढ़ी थी, कोई ऐसा क्वेश्चन कहीं आपने देख लिया, कहीं टकरा गया, दूसरा इंसान उसको वहाँ तक नहीं पहुँच सका, लेकिन उसको आपसे ज़्यादा आता हो, लेकिन एग्जाम हॉल में तो आपका परफॉर्मेंस बेटर था, आपका सिलेक्शन हो गया, उसका नहीं हो पाया। तो ये सब चीज़ें चलती रहती हैं। तो एक मैसेज आपको मैं दूंगा, आप लोगों ने एक ऐसे लोगों की लिस्ट निकालनी है जो लंबे समय से या जो तैयारी कर रहे हैं और जो असफल रहे, यानी आपको ये लगेगा कि यार इसकी सफलता नहीं मिली, अगर वो सफल नहीं भी हुआ होगा ना, वो इन पोस्टों में तर जाएगा। जो अभी पोस्टें आई हुई इतनी ज़्यादा विज्ञप्तियाँ दिख रही हैं आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट में, यहाँ उनका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं भी हुआ नेक्स्ट टाइम हो जाएगा, लेकिन होगा पक्का।
कहने का मतलब है जो सफल तैयारी करता है उसकी सफलता निश्चित है, उनमें से आप भी एक हैं जिसकी सफलता निश्चित होगी, ठीक है। तो पहली बात ये कहूँगा कि पीछे मत हटना और पीछे नहीं मैं हटने दूंगा। अब देखिए मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, क्या मेरा रोल होगा, Revision को लेके क्या इश्यू है वो भी मैं आपको समझाऊंगा। हमारी अब जिला सीरीज कंप्लीट होने को है, यानी हरिद्वार जिला हमारा कंप्लीट होने को है। उसके बाद क्या होने वाला है, मंडे से, जो अभी मंडे आएगा आपका नेक्स्ट मंडे, इस संडे तो लाइव क्विज होनी नहीं है, थोड़ा सा व्यस्तता के कारण इस संडे लाइव क्विज नहीं होगी। तो आप लोगों का जो मंडे है, मंडे से क्या चलेगा, परीक्षावाणी की क्लासेस चलेंगी। कुछ क्लासेस पाँच से दस क्लासेस में इंपॉर्टेंट जो टॉपिक होंगे वो मैं बता दूंगा, कैसे उसको तैयार करना है, कैसे उसको नोट्स बनाना है। और ये भी बताऊंगा कि जिला सीरीज के दौरान कितने टॉपिक वहां से कवर हो चुके हैं। आप खुद नोटिस करना, आप खोलना परीक्षावाणी को, आपको बहुत से ऐसे टॉपिक मिलेंगे जो जिला सीरीज के साथ साथ तैयार हो गए। अब वहां आपको खुद पता चल जाएगा, अगर आपने जिला सीरीज कंप्लीट की हुई है तो उन टॉपिकों को कंप्लीट करने का आपको बहुत आसानी होगी, आप ईजिली उसको समझ जाएंगे। परीक्षावाणी पढ़ाने का जो तरीका होगा वो क्या होगा, जैसे मैं यहाँ पे सामने हूँ, मेरे हाथ में बुक होगी, बुक के साथ साथ मैं उसको रीड करूँगा और आपको ये बता दूंगा कि इस पॉइंट को आपने नोट करना है, इस क्वेश्चन को ऐसे पूछ सकता है और उससे क्या नोट्स बनेगा वो मैं बताऊंगा। मैं वहाँ पर्टिकुलर मतलब बहुत डिटेल में उस टॉपिक को नहीं समझाऊंगा, क्योंकि परीक्षावाणी आप लोग बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं और मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा इसमें इंसान होगा जिसको समझ नहीं आती। थोड़ा टिपिकल है, वर्ड वर्ड उसके थोड़े से मतलब टफ लगते हैं, एक सीरीज़ को समझने में थोड़ा सी कठिनाई आती है, वो मैं आपको बता दूंगा। तो पाँच से दस क्लासेज आपकी परीक्षावाणी की चलेगी। उसके बाद क्या होगा, होली के बाद, क्योंकि होली के दौरान मैं भी थोड़ा सा अवकाश लूँगा, थोड़ी छुट्टियाँ लूँगा, तो होली के बाद हम लोग क्या करेंगे, जीएस की क्लासेस शुरू करेंगे और जीएस के साथ हमारी हिंदी की क्लासेज चलेंगी। उस दौरान उत्तराखंड की जो क्लासेज आएंगी, वीक में एक क्लास आएगी, यानी हफ्ते में एक क्लास आएगी, और वो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को लेके होगी। मतलब वो कुछ इंडिविजुअल टॉपिक कराऊंगा और कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जैसे जनजाति वगैरह से क्वेश्चन आते हैं, जैसे आपका ये मंदिर वगैरह जितने भी हैं वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो वहाँ से आपको मैं क्या कराऊंगा, क्वेश्चन वगैरह कराऊंगा, ठीक है। ये तो आगे की प्लानिंग को लेके। अब सबसे पहली बात आती है कि सर Revision कैसे करें, पढ़ तो रहे हैं, कॉपियाँ भी बनी हैं, नोट्स भी बने हैं, सर आगे का पढ़ें पीछे का भूल जाते हैं, पीछे बढ़ें आगे भूल जाते हैं, मतलब ये एक सीरीज। अब खुद एक चीज़ नोट करना, आप लोगों को खुद फील हो रहा होगा, कॉपियों के ढेर पे ढेर बन गए होंगे, वो होता ही है। मेरी जिला सीरीज से ही दो कॉपियां कंप्लीट हो गई होंगी निश्चित रूप से, क्योंकि जब जिला सीरीज मैंने कराई थी, जब स्टार्ट कराई थी, आपने कोई एक कॉपी बनाई होगी, वो बनते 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 दो कॉपियाँ बन गई होंगी और ये बढ़ते ये चलते रहते हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है कि रिवाइज कैसे करें, रिव्यू कैसे करें, चीज़ों को रिकॉल कैसे करें। पहली बात, अगर आप वनडे एग्जाम दे रहे हैं, ग्रुप सी का एग्जाम दे रहे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा पैनिक लेने की ज़रूरत नहीं है। वो क्यों नहीं लिया जाता है, क्योंकि आपसे एग्जामिनर खुद कहता है अगर तूने पढ़ा है तो ये देख चार ऑप्शन मैं तेरे को देता हूँ, तो इन चार ऑप्शन में बता दे तूने क्या पढ़ा था। अब देखो कितना आसान है, अगर क्वेश्चन डायरेक्ट लिखा होता, इसका आंसर क्या होगा, डैश आपको खुद भरना होता, तब तो आप बहुत ज़्यादा पैनिक लेते कि यार ये कैसे याद करें, क्यों कैसे होगा ये। लेकिन आपको तो एग्जामिनर खुद कह रहा है कि चार ऑप्शन मैं तुझे देता हूँ, तू बना भाई, जहाँ तूने पढ़ा है अपने दिमाग को थोड़ा सा जोर डाल, जोर डाल, उसके बाद उसको याद कर। एक तरीका आपको रिवाइज करने का मैं बताता हूँ कि आपको एक निश्चित दिन रखना होगा रिव्यू के लिए। यानी मैं तो कहूँगा कि संडे का दिन आप पूरा रिवाइज पे रखिए। अब आप ये मत कहना कि सर हम संडे को रेस्ट करते हैं, संडे को हम घूमने जाते हैं दोस्तों के साथ, कोई कहेगा क्रिकेट खेलते हैं, कोई कुछ कहेगा। तैयारी के दौरान अगर आप संडे भी यूज करते हैं ना, यूटिलाइज करना सीखिए उसको। मुझे देखिए यार, अगर कोई समझ नहीं आता है तो इस मामले में तो मैं खुद अपनी तारीफ करूंगा और करता रहता हूं, करूंगा भी। निरंतरता मैंने आप लोगों के साथ दिखाई है, आप लोग खुद जानते हैं मैं संडे भी स्किप नहीं करता हूँ, लाइव क्विज के माध्यम से आता हूँ। जब मैं आपको निरंतरता दिखा रहा हूँ, जब मैं डेली आपको वीडियो दे रहा हूँ, तो आपको एक एहसास होता होगा। जैसे आपका कभी पढ़ने में मन नहीं लगता तो आपको नोटिफिकेशन आ जाता होगा, मतलब आपको यूट्यूब का नोटिफिकेशन आता होगा कि इसकी वीडियो आ गई है, तो आपको वो रिकॉल कराएगा कि बेटा उठ, किताब पढ़, तब जाके सिलेक्शन होगा, ठीक है। वो सिर्फ इसीलिए आपको डेली वीडियो दी जा रही है क्योंकि आपकी निरंतरता न टूटे, आपका जो रिदम है वो न टूटे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, रिवाइज के लिए एक फिक्स दिन रख लीजिए, वो संडे का अगर आपको रख सकते हैं तो इस दिन आप क्या करेंगे, बिल्कुल भी नई चीज़ नहीं लिखेंगे, आपको सिर्फ उस दिन क्या करना होगा, रिवाइज करना होगा। लेकिन सिर्फ संडे रिवाइज करने से नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ संडे रिवाइज करने से नहीं होगा, क्योंकि मैं ये जानता हूँ जब आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको डेली क्या क्या पढ़ना है, हिंदी पढ़ रहे होंगे आप, उत्तराखंड पढ़ रहे होंगे, जीएस पढ़ रहे होंगे, कुछ लोग कंप्यूटर और रीजनिंग भी पढ़ रहे होंगे। ये आपको डेली का, यानी आपको डेली के चार सब्जेक्ट पढ़ने, एक दो तीन और चार, ये चार सब्जेक्ट पढ़ने हैं। अब सबसे बड़ा टास्क ये है, पढ़ तो हम लेते हैं, पढ़ना बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, लेकिन होता क्या है, जैसे जैसे हिंदी पढ़ी, हिंदी आगे आगे बढ़ते गए, लेकिन जब यहाँ पहुँच गए तो ये भूल गए, यहाँ पहुँचे तो ये भूल गए। अब सबसे बड़ा यही दिक्कत है कि काश ऐसा होता कि एक बार पढ़ के चीज़ें दिमाग में छप जाती, उसके बाद हम कभी कोई टेंशन नहीं लेते। अब मैं अपना भी एक्सपीरियंस बताऊंगा कि मैं कैसे रिवाइज करता था, मैं कैसे रिवाइज करता हूँ, मैं कैसे रिकॉल करता हूँ चीज़ों को। देखिए, सबसे पहली बात है इंटरेस्ट जगाइए। इंटरेस्ट जगाने का क्या मतलब है, जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं ना, आप ये मान के चलिए कि हाँ यही चीज़ मेरे एग्जाम में आएगी, मैं इसको सही कर आऊँगा, ठीक है। दूसरी बात, सबसे बढ़िया तरीका रिवाइज करने का, जब आपने एक दिन रख दिया, आपने कहा चलो मैं संडे का दिन रिवाइज करने को रखता हूँ, आप जब मंडे आता है, मंडे को आने से क्या करोगे, जैसे आपने हिंदी, आपका कोई भी टाइम जो आपने बनाया है, आप हिंदी पढ़ रहे हैं, और हिंदी में सपोज आज आपने क्या पढ़ी, संधि पढ़ी, ठीक है, क्या पढ़ी, संधि पढ़ी। देखिए सबसे पहले आप जब संधि पढ़ रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, आज जैसे आज मंडे है तो आज का सपोज सुबह का टॉपिक आपका संधि है, संधि आप पढ़ने बैठे, आपने कहा चलो मैं आज संधि क्लियर करता हूँ। जब एनर्जी है, जिस टाइम बॉडी में एनर्जी है, यानी जब आप पढ़ना शुरू करते हैं, जब नई स्टार्टिंग रिवाइज से मत कीजिए, स्टार्टिंग कीजिए न्यू थिंग से, क्योंकि नई चीज़ के साथ आपके अंदर एनर्जी, आप थके नहीं हैं, तो नई चीज़ सीखने में ईजी पड़ता है। आप उस टॉपिक को सपोज आधे से एक घंटे में पढ़ते हैं, सपोज एक घंटा आपने हिंदी में संधि वाला टॉपिक पढ़ा, तो आप क्या करोगे, जैसे ही संधि कंप्लीट होती है, यहाँ का इसी जो आपका रिदम है, इसका जो पहला टॉपिक था आपका पहला वाला टॉपिक, इसको सिर्फ कितना दे दो, पंद्रह मिनट इसको रिवाइज कर लो, बस, इससे ज़्यादा नहीं देखना है, ठीक है। ये डे वन में हो रहा है आपके साथ। दूसरे दिन आपने कहा चलो मैं आज अलंकार पढ़ लेता हूँ, हिंदी में क्या पढ़ लेता हूँ, अलंकार। अलंकार पढ़ना, आपने कहा चलो मैं एक घंटा अलंकार पढ़ता हूँ, एक घंटा, ठीक है, एक घंटा अलंकार पढ़ता हूँ। तो उस दिन आपने क्या किया, देखो हिंदी को अगर आप, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप दो घंटे का समय हिंदी को देते हैं, इसीलिए मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। आपने ये किया, संधि एक से डेढ़ घंटा आपने पढ़ा, या सपोज इसको एक घंटा, एक से, हाँ, एक से इसको डेढ़ घंटा आपने ये पढ़ा, ठीक है, एक से डेढ़ घंटा आपने ये पढ़ा और पंद्रह मिनट आपने यहाँ रिवाइज कर लिया, ओवरऑल दो घंटे के समथिंग मान के चलो। आपने क्या किया, अलंकार पढ़ा एक घंटा, कब, जब आप फ्रेश हैं, जब आप स्टार्ट कर रहे हैं पढ़ना नेक्स्ट डे, आपने ये पढ़ा, इसको पढ़ने के बाद एक घंटे तक आप पढ़े, आप खुश हुए, आपने सीखा। उसके बाद, उसके बाद पंद्रह मिनट पहले ये वाला रिवाइज करो जो कल पढ़ा है, क्योंकि ये इजी पड़ेगा रिवाइज करने में, क्योंकि ये रिसेंटली पढ़ा है आपने, कल ही तो पढ़ा है, ज्यादा तो नहीं पढ़ा है आपने। उसके बाद जो पंद्रह मिनट बचते हैं, इसके साथ का जो दूसरा टॉपिक है, यहाँ पे जो दूसरा टॉपिक है, इसको आप रिवाइज कीजिए। तो आपका समय तो सिर्फ दो ही घंटा लग रहा है ना, तो समय आपको सिर्फ कितना लग रहा है, दो घंटा लग रहा है। कहने का ये मतलब है, जब आप कोई टॉपिक जब पढ़ना शुरू करते हैं तो नई चीज सीखना सिर्फ एक घंटा है, बाकी का आधे से, मतलब एक से डेढ़ घंटा नई चीज सीखनी है, बाकी का जो आपके पास समय बचता है आधे से एक घंटा या पंद्रह से तीस मिनट, उसमें आपको इस प्रकार से चलना है। देखिए मैंने क्या कहा आपसे, मैंने कहा आपने संधि पढ़ी, आज मंडे है, एक से डेढ़ घंटा आपने सुबह संधि पढ़ी, तो उस सीरीज का जो आपने पहला टॉपिक पढ़ा था हिंदी का, पंद्रह मिनट उसको रिवाइज कीजिए, पहला दिन हो गया। दूसरे दिन आपने कहा मैं अलंकार पढ़ता हूँ, पंद्रह मिनट आप इसको पढ़ेंगे और पंद्रह मिनट किसको पढ़ेंगे, यहाँ के दूसरे टॉपिक को। तीसरे दिन आपने कहा कि मैं आज क्या पढ़ लेता हूँ, शब्द, मतलब जो आपका पहला टॉपिक है स्वर्ण, स्वर और व्यंजन, स्वर व्यंजन, ये आपने पढ़ना शुरू किया हिंदी में, और इसमें आपको कितना लग गया, एक से दो घंटे, एक से डेढ़ घंटा। आप फ्रेश थे, आप रिफ्रेश थे, आपने कहा चलो मैं इजीली इसको कवर कर लेता हूँ, जल्दी से इसको मैं पढ़ लेता हूँ। तो आपने एक से दो घंटे, डेढ़ घंटा इसमें पढ़ने में लगाया, वन एंड हाफ आवर इसमें लगाया। तो आप क्या करोगे, तुरंत जो इसके यहाँ नहीं जाओगे आप संधि में, यहाँ अभी आप अलंकार पढ़ोगे, क्योंकि संधि आपने रिसेंटली दो दिन रिवाइज कर दी है। तो तीसरे दिन आप क्या पहुंच गए, स्वर व्यंजन वाले में पहुंचे। स्वर व्यंजन आपने जैसे ही पढ़ा तो पंद्रह मिनट आप क्या करोगे, अलंकार रिवाइज कर लोगे। वो पंद्रह मिनट में इसलिए रिवाइज होगा क्योंकि उसने आपको कल, कल उसको आपने एक से डेढ़ घंटा दिया था, आज उसको सिर्फ पंद्रह मिनट। यहां आप पहुंच जाओगे तीसरे टॉपिक पे पंद्रह मिनट। क्या होगा यहाँ तीसरे टॉपिक पे पंद्रह मिनट। तो ओवरऑल तो आपके दो ही घंटे लग रहे ना, जरूरी थोड़ा है कि दो घंटे आप डेली नया पढ़ो। इसी प्रकार जब चौथा दिन आता है, क्योंकि वीक में छह दिन का है, जब आप चौथे दिन पहुंचते हैं, चौथे दिन आपने कहा चलो आज नया टॉपिक पढ़ता हूँ, आप, आपने कहा कि मैं संज्ञा वाला टॉपिक पढ़ता हूँ, आपने यहाँ संज्ञा पढ़ा, यहाँ आपने संज्ञा पढ़ा, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ संज्ञा पढ़ने शुरू करोगे तो आप जैसे ही संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण जो भी पढ़ रहे हो, आप लोगों का क्या होगा, चलो सपोज आपने विशेषण पढ़ा या कुछ भी पढ़ा, ठीक है, विशेषण पढ़ा, आप क्या करोगे, इसको दो तीन टॉपिक आपने जो भी पढ़े, एक से दो घंटे डेढ़ घंटा इसको आपने पढ़ा, वन एंड हाफ आवर इसको पढ़ा, और इसको पढ़ने के बाद पंद्रह मिनट आप इस वाले को दो स्वर व्यंजन, और उसके बाद पंद्रह मिनट आपका जो चौथा टॉपिक यहाँ है, ऐसे ही आपका पूरे हफ्ते चलेगा छह दिन। छह दिन इसका मतलब हुआ कि आपने उन दो घंटों में जो हिंदी पढ़ना शुरू कर रखा है, दो घंटों में छह नए टॉपिक सीखे, थोड़ा थोड़ा जितना कवर होता है, ये नहीं कि एक ही दिन में सारा कवर हो जाएगा। संयम रखो, धैर्य रखो, आराम से पढ़ो, पॉजिटिव रहो, माइंडसेट पॉजिटिव रखना है। तो आपने क्या किया, इस प्रकार से चलना शुरू किया, आपने छह दिन इस प्रकार से रूटीन बनाया, आपने छह टॉपिक पढ़ लिए, यानी छह टॉपिक का मतलब एक से डेढ़ घंटा यहाँ, एक से डेढ़ घंटा यहाँ, एक से डेढ़ घंटा यहाँ, एक से डेढ़ घंटा, एक से डेढ़ घंटा। उसी के साथ पंद्रह मिनट आपने पहले दिन का टॉपिक जो भी आपका रिवाइज करना है अगले हिंदी का, ठीक है, हिंदी के साथ हिंदी रिवाइज करोगे, हिंदी के साथ उत्तराखंड रिवाइज नहीं करनी है। पंद्रह मिनट यहाँ, पंद्रह मिनट यहाँ, पंद्रह मिनट यहाँ, तो इसका ये मैसेज आपको जाएगा कि आपका टच बना हुआ है, यानी आपके जो टॉपिक हैं, आप जो पढ़ रहे हैं, आपका उसमें टच बना है। अब टच बना है तो एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, आपका तो टच बना है तो क्या दिक्कत है बताओ, क्या इतना मतलब भयंकर हो गया है, क्यों इतना परेशान हो, इतने नर्वस हो, हर तीसरे दिन कहते हो सर मोटिवेशनल वीडियो चाहिए। जरूर दूंगा, मेरा काम ही यही है, क्योंकि तैयारी के दौरान समस्याएं होती हैं, बहुत से लोगों को दिशा निर्देश नहीं मिल पाता, इसीलिए कह रहा हूं मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो को आपने पहुंचाना है। इतनी जिम्मेदारी तो आपको उठानी पड़ेगी, आपकी जिम्मेदारी मैंने उठाई है। और ये जो मैं, मेरा जो मतलब एक प्रकार का आप जो मान के चलिए वर्क है, सोशल वर्क है, इसको अधिकतम ग्रामीण इलाकों में जो तैयारी कर रहे हैं या जिसको सही डायरेक्शन नहीं मिल पाती, वहाँ आप लोग इसको पहुँचाओगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा हिंदी रिवाइज होगा। तो आप खुद सोचो, छह टॉपिक यहाँ के कवर हो गए, पंद्रह पंद्रह मिनट इसमें टच हुआ, और जैसे ही आप स्वर व्यंजन पढ़ लो उसके पहले दिन का पढ़ने, उसके पहले अब बचा संडे। संडे को क्या करो, एक जल्दी से दो से ढाई घंटा या तीन घंटा मॉर्निंग में जब भी उठते हो पूरी हिंदी रिवाइज कर दो, इतनी इस संडे इतनी रिवाइज करोगे। मंडे से फिर नेक्स्ट मंडे से वही तरीका। तो एक बार क्या होगा, एक दिन ऐसा आएगा टॉपिक खत्म हो जाएंगे, सिलेबस में उतना ही है तो क्या पढ़ोगे, टॉपिक खत्म हो जाएंगे। उसके बाद सेम चीज, पंद्रह मिनट ये, पंद्रह मिनट ये, पंद्रह मिनट ये, इस प्रकार से चलते रहोगे तो आपकी हिंदी में अच्छी खासी क्या हो जाएगी, कमांड बन जाएगी, ठीक है।
अब आता है दूसरा, उत्तराखंड वाले भाई साहब क्या कहेंगे? उत्तराखंड वाला कहेगा कि 40 नंबर की तो उत्तराखंड आते हैं, उत्तराखंड के साथ हम क्या करें, ठीक है। देखिए उत्तराखंड को पढ़ने का क्या तरीका है, उत्तराखंड मैंने आपसे कहा कि वही 40 नंबर की है, इसमें भी सेम चीज़ अपनानी है। अब थोड़ा सा आप लोगों के लिए मैटर बढ़ गया, क्योंकि मेरी वीडियो की जिला सीरीज देखोगे तो कम से कम डेढ़ से दो कॉपी कंप्लीट होगी होंगी। तो जिला सीरीज पढ़ने का ये मतलब हुआ कि आपको बहुत सी चीज़ें किताबों में मिलेंगी, वो आसानी हो जाएगी। यानी आप किताब जो पढ़ोगे, यानी जिला सीरीज अगर आपने पढ़ी तो किताबों की चीज़ें जो होती हैं वो मिनिमाइज हो जाती हैं, वो कम हो जाती हैं, क्योंकि आप आधी चीज़ें पढ़ चुके हैं जिला सीरीज पढ़ने से, ठीक है। तो इसमें भी यही होगा। सपोज आप आपने सुबह कोई दो से तीन घंटा, मुझे लगता है कि आप इसको देते ही होंगे क्योंकि ये सबसे बड़ा सेक्शन है। तो अगर आपने तीन घंटे आपने उत्तराखंड को दिए हैं तो इसको क्या करोगे, देखो सपोज आपने एक नया टॉपिक पढ़ा, आपने कहा कि आज उत्तराखंड के व्यक्ति विशेष पढ़ते हैं, व्यक्ति वाले, ठीक है, व्यक्ति पढ़े, आपने कहा दो घंटा मैं इसको अच्छे से तैयार करता हूँ, टू आवर इसको अच्छे से तैयार करता हूँ। जैसे ही दो घंटे आपने व्यक्ति पढ़े, आप क्या करोगे, आधे से एक घंटा, यानी एक से आधे से एक घंटा, यानी तीस मिनट से एक घंटे तक, ये आपका रिवाइज का टाइम होगा। और शुरू कहाँ से करोगे, यहाँ से करोगे, व्यक्ति से, क्योंकि यहाँ पे आप नया मैटर है, नई चीज सीख रहे हो। मतलब कि कोई भी सब्जेक्ट पढ़ोगे, एक सब्जेक्ट लगा लो न्यू, यहाँ मतलब नई चीज सीखनी है, और यहाँ लिख लो रिव्यू यानी रिवाइज, यहाँ क्या लिखोगे, रिवाइज वाला सेक्शन लिखोगे, और यहाँ न्यू वाला सेक्शन। न्यू में आपको दो घंटे यहाँ देने हैं, एनर्जेटिक रहता है, नई चीज सीखने में अच्छा भी लगता है। उसके बाद आपने कहा चलो मेरा डेली का ये रिवाइज करना है, और यहाँ आपको नोट्स वोट्स जो भी बनाए आपने, आप रिवाइज करोगे। आपने कहा चलो मैं आज सर का एक वीडियो देख लेता हूँ, कोई जिला कंप्लीट करता हूँ। आपने यहाँ देहरादून जिला तुरंत से, अब तो बहुत छोटा हो गया ना, अब तो नोट्स बन चुके हैं, तीस मिनट आपने देहरादून जिला कंप्लीट कर लिया, और आपके पास टाइम है तो तीस मिनट के अंदर आप पौड़ी भी कंप्लीट कर दो, तो एक प्रकार से रिवाइज हो गया। अगले दिन आपने कहा चलो मैं आज उत्तराखंड की जनजाति पढ़ता हूँ या जनगणना पढ़ता हूँ, जनगणना, आपने क्या किया, दो से दो घंटे इसको अच्छे से तैयार किया और यहाँ आपने नेक्स्ट जिला कंप्लीट कर दिया टिहरी के साथ उत्तरकाशी, ठीक है। अब ये जो है प्रोसेस छः सात दिनों तक चलेगी। छः सात दिनों तक चलने का मतलब क्या हुआ, छः दिनों तक छः टॉपिक आपके ये तैयार हो गए। क्या हो गए, छः टॉपिक ये तैयार हो गए। और साथ ही साथ रिवाइज का जो सेक्शन है ये भी आपका चल रहा है। साथ साथ ही एग्जामिनर आपसे कहेगा कि यार तूने तो रिवाइज भी किया है, तू नई चीज़ें भी सीख रहा, तो तुझे दिक्कत कहाँ है, तू तो भाई चार ऑप्शन देख रहे हैं, बता तूने कहाँ पे रिवाइज किया था। हल्का सा जोर डालना दिमाग में, आंखें बंद करना, याद करना कि इस स्थान पे कौन सी चीज़ पड़ी थी, वो दिमाग में ऑटोमेटिकली क्या कर जाएगी, क्लिक कर जाएगी और आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। तो यहाँ क्या हो रहा है, नई चीज़ें भी सीखने को मिल रही है, रिवाइज का तरीका भी पता चल रहा है, और ये कंटिन्यू प्रोसेस होनी चाहिए, ठीक है। और आप जैसे ही ये टॉपिक को कंप्लीट कर लोगे ये चलेगा, और एक दिन ऐसा आएगा आपका समग्र रूप से सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इसी प्रोसेस को आगे बढ़ाओ, और जब एक चीज़ को रिवाइज करने के बाद दोबारा, अब ये क्या होता है ना, देखो आपने जैसे आज रिवाइज किया, आज इसमें हो सकता है तीस मिनट लगे, नेक्स्ट टाइम करोगे 25 मिनट में हो जाएगा, इजी पड़ जाएगा ना, क्योंकि आप उससे हैबिचुअल हो। उसके बाद और करोगे, उसके बाद 20 मिनट, उसके बाद और करोगे 15 मिनट, 10 मिनट, 8 मिनट, ऐसे आ जाता है। अब जो आता है तीसरा सेक्शन आप लोगों का जीएस का आता है, और इसमें एक मैं बहुत महत्वपूर्ण बात बताऊंगा। इस रिवाइज करने के दौरान आपको एक बहुत अच्छी ट्रिक बताऊंगा जो आपके काम आएगी। तो आप तीसरा सेक्शन देखो, जीएस का सेक्शन। सेक्शन आपका आता है जीएस का सेक्शन। इसी दौरान, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा काम की बात बताऊंगा। उससे क्या होगा, एनर्जी भी सेव होगी। देखो आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूं मैं, ट्रिक तो बताऊंगा ही बताऊंगा, क्योंकि मैं दिल से बताता हूं कि जो बताऊंगा सच बताता हूं, ठीक है। मैं ये चाहता हूं कि समस्याएं आपके साथ ना आए, इसीलिए मैं क्या करता हूं कि आपकी समस्याओं से वाकिफ़ रहता हूं कि कहाँ आपको दिक्कत आ रही होंगी, कहाँ आपको, देखो कॉपियाँ तो बढ़ रही होंगी, ये तो आप खुद मान के चल रहे हो, और आधे लोग के दिमाग में ये होगा यार मई में एग्जाम हो जाएगा, कैसे होगा कैसे होगा। अगर आप कर रहे हैं तैयारी, अगर आप उत्तराखंड के साथ साथ घर पे बैठ के अच्छे से जीएस वगैरह भी जो बताता हूँ, जो डायरेक्शन देता हूँ वो कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत आसान होगा चीज़ें देख लेना। लेकिन मई में होगा नहीं होगा एग्जाम, वो भी संयम बना हुआ है, संशय बना हुआ है, ठीक है। वो संशय बना है, एक प्रकार का कन्फ्यूजन है उसमें, क्योंकि बोर्ड वगैरह के एग्जाम है वो आयोग निर्धारित करेगा, लेकिन संभावित जो उसने तिथि दे रखी है वो मई के आसपास ही दी है, अभी कोई फिक्स्ड नहीं है वो, ठीक है। देखो जीएस वाला जो सेक्शन है इसमें भी अब आपने देखो टोटल कितने घंटे पढ़ाई की है, पाँच घंटे अभी तक पढ़ी है ना, दो घंटे हिंदी पढ़ी है उसको रिवाइज भी किया आपने, तीन घंटे आपने उत्तराखंड पढ़ा उसको रिवाइज भी किया। और रिवाइज के लिए अलग समय नहीं, पढ़ते टाइम ही रिवाइज करना है, पहले नई चीज सीखनी है, उसके बाद रिवाइज पंद्रह मिनट बीस मिनट। और बहुत गजब की ट्रिक बताऊंगा, बहुत अच्छी चीज अभी बताऊंगा, दो मिनट वेट कर लो, जीएस के बाद का जो सेक्शन है उसमें बताता हूँ। देखो जीएस का सेक्शन है, जीएस का क्या है यहाँ पे रोल कि एक बहुत बड़ा जीएस होता है, लेकिन क्वेश्चन तो 20-25 नंबर के आते हैं, तो बहुत ज़्यादा मैटर हम पढ़ नहीं सकते हैं जीएस के लिए, आप ये खुद मानते हैं, क्योंकि इतना बड़ा जीएस होता है, क्वेश्चन एक क्वेश्चन हिस्ट्री से, एंशिएंट हिस्ट्री से, एक आध क्वेश्चन मेडिवल हिस्ट्री से, एक आध मॉडर्न हिस्ट्री से, दो तीन क्वेश्चन पॉलिटी से, एक आध इकोनॉमिक्स से, एक दो जियोग्राफी से, इस प्रकार से आता है, लेकिन वो तो बहुत बड़ा सेक्शन है। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि जीएस की लूसेंट बेसिक बुक है, मतलब वन डे एग्जामों के लिए बेसिक बुक इसीलिए लूसेंट को कहा जाता है, क्योंकि वो उसमें मिनिमाइज करके छोटी छोटी चीज़ें दी हैं और फैक्चुअल दी हैं, और यहाँ कोई कॉन्सेप्ट क्वेश्चन आना है नहीं, वन डे एग्जाम में टिक मार्किंग आना है। तो ये बहुत अच्छे से आप लोगों को तैयार रखनी है लूसेंट की किताब। साथ में साथ मैंने आपसे कहा था कि घटना चक्र पढ़ लेना, यानी जो घटना चक्र, अब घटना चक्र के साथ क्या चक्कर है, बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि सर प्ले स्टोर से लें या अलग-अलग, ये किताबें इंडिविजुअल अलग-अलग भी आती है, लेकिन वो बहुत आपके पास ना बल्कि हो जाएगी, यानी बहुत ज़्यादा मैटर आपके पास हो जाएगा। वन डे एग्जाम के लिए मुझे नहीं लगता कि आप हिस्ट्री की अलग लो, पॉलिटी की अलग लो, जियोग्राफी की अलग लो, इकोनॉमिक्स की अलग लो, ये फिर बहुत आपके लिए ना लेंदी हो जाएगा। ज्ञान तो आपका बहुत बढ़ेगा, आपको बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में सॉल्व होंगे, लेकिन उतना कैसे कवर पर कर पाओगे ये बहुत बड़ा टास्क है। हाँ, जिसके पास समय है, जो अभी एग्जाम नहीं दे रहा और जो ये मानता है कि वो आगे एग्जाम क्रैक करके दिखाएगा, वो तो घटना चक्र के इंडिविजुअल ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
छः सात आठ सौ रुपये का टोटल बजट बनेगा सब किताबों का, वो चाहे तो इंडिविजुअल ले सकता है। इसमें टॉपिक वाइज आपको दिए होंगे, सपोज असहयोग आंदोलन दिया है, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उससे कहाँ कहाँ क्वेश्चन पूछे गए, क्या क्या तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है और एक्सप्लेनेशन भी दिया होगा नीचे बॉक्स में। तो जो अलग से लेना चाहता है वो ले सकता है, लेकिन जो नहीं ले पा रहा है वो क्या करना है, एक पर एक आध कुछ समग्र रूप से आते हैं, शायद वो मार्केट में आपको मिल जाएगी, घटना चक्र की जीएस की आती है, टोटल होता है उसमें, वो भी आ सकता है। या आप लूसेंट एमसीक्यू से करें वो कर सकते हैं, महेश बर्नवाल जी की एक एनसीईआरटी सार आती चाहे वो करें, लेकिन जीएस का जो भी मैटर आपके पास है, मैं आपको एनसीईआरटी की क्लासेस दूंगा, वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। जिससे भी अभी आप जीएस पढ़ रहे हैं इसका भी यही चक्कर होगा। न्यू, अब इसको देखो पाँच घंटे हो गए, ठीक है, तीन घंटे आपको टोटल यहाँ देने हैं। इसमें तीन घंटे का मतलब होता है जीएस के साथ साथ आपको कंप्यूटर और रीजनिंग भी करनी है और उसके लिए सिर्फ एक घंटा होगा। ये तीन घंटे का मतलब होता है टोटल मिला के आपको पर डे आठ घंटे तैयारी करनी है, ठीक है। आठ घंटे का मतलब दो हिंदी, तीन उत्तराखंड, पाँच और दो जीएस और एक ये दो कर दो, ठीक है, दो जीएस और एक घंटा आपको मैथ्स रीजनिंग। और डेली आपको डेली प्रैक्टिस में रहना है, छोड़ना कुछ नहीं है। जीएस पढ़ने गए, यहाँ देखो सेक्शन क्या क्या है, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, कुछ बहुत इकोनॉमिक्स और थोड़ा सा आपका क्या आता है यहाँ करंट अफेयर जो भी आता है, तो तीन चार चीज़ें आती हैं, ये सब चीज़ें मान के चलोगे जीएस का पोर्शन है। अब इसमें भी यही होगा, आप क्या करोगे, नई चीज़ पहले सीखोगे। क्या करोगे, नई चीज़ पहले सीखोगे। तय कर लो कि तीन दिन, अब मैं जो बताता हूँ जीएस अब पढ़ा जाता है, वैसे एक हफ्ते का अगर आपका शेड्यूल है, सिक्स डेज का अगर आपका शेड्यूल है ना, तो जीएस को पढ़ने का तरीका क्या होगा, दो सब्जेक्ट जीएस की पहले के तीन दिन पढ़ना, दो सब्जेक्ट जीएस की पहले आगे के तीन दिन पढ़ना। यानी अगर आप मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे पढ़ते हैं या थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे है, तो आप यहाँ पहले हिस्ट्री और पॉलिटी पढ़ सकते हैं, हिस्ट्री पॉलिटी। यहाँ आप इकोनॉमिक्स प्लस जियोग्राफी पढ़ सकते हैं, लूसेंट एमसीक्यू से पढ़िए या लूसेंट की बुक से पढ़िए, इस प्रकार से। और इसको कैसे करना है, एक घंटा इसको देना है, एक घंटा इसको देना है, इसको भी एक घंटा देना है अगले के तीन दिन, यहाँ एक घंटा। अब आपने क्या किया, आपने कहा हिस्ट्री और पॉलिटी में एक एक घंटा पढ़ता हूँ। ये क्या होता है ना, ये जीएस के छोटे छोटे सेक्शन में 45 मिनट में कंप्लीट हो जाते हैं। यहाँ पे आपने कहा कि यार 45 मिनट में हिस्ट्री पढ़ता हूँ, 15 मिनट हिस्ट्री के पहले दिन का रिवाइज करो। क्या करोगे, पहले दिन का जो आपने स्टार्टिंग जहां से की है, 15 मिनट इसको। ऐसे ही आप जब पॉलिटी में चले गए, बोर हो गए, पॉलिटी 45 मिनट इसको पढ़ो, 15 मिनट इसको रिवाइज के लिए दे दो। यही प्रोसेस अपनाओगे। नेक्स्ट दिन 45 मिनट नया चैप्टर पढ़ोगे, 15 मिनट उसके पहले दिन का चैप्टर पढ़ोगे, अगले दिन 45 मिनट नया चैप्टर पढ़ोगे, 15 दिन उसका पढ़ोगे, और फाइनली जब संडे आएगा, संडे दो ढाई घंटा इसको रिवाइज, एक दो घंटा उत्तराखंड रिवाइज, एक दो घंटा आपने क्या रिवाइज करना है, हिंदी रिवाइज। और करोगे क्या चीज रिवाइज, जो उस पूरे वीक में किया है, फालतू नहीं करोगे रिवाइज। उस हफ्ते जिसने, ये तो आपको पता होगा ना इस हफ्ते आपने क्या पढ़ा, आपने हिंदी पढ़ी, उत्तराखंड पढ़ी और जीएस पढ़ा, जो जो टॉपिक आपने पढ़े हैं उसको संडे को रिवाइज करोगे, सारा नहीं करना है। नेक्स्ट वीक जो पढ़ोगे उसको रिवाइज करना है। तो जीएस ऐसे मार सकते हो।
पहले के तीन दिन तीन सब्जेक्ट, एक एक घंटा उसको पढ़ना है, उसमें पैंतालीस पैंतालीस मिनट दो, पंद्रह पंद्रह मिनट उसी के रिवाइज के दे दो। यहाँ अगले तीन दिन आप इसमें आते हैं तो एक एक घंटा इसको पढ़ो और पंद्रह पंद्रह मिनट इसका रिवाइज कर दो। कोई नहीं बोलता यार, अगर तुम्हारे दिमाग में चीज़ें गई है, तुमने कहीं पढ़ा है, कभी भी नहीं भूलोगे। अब देखो सबसे महत्वपूर्ण ट्रिक बताता हूँ, और कंप्यूटर रीजनिंग भी करते रहना है, ठीक है। जब बोर हो जाते हो कंप्यूटर रीजनिंग में चले जाना। रीजनिंग तो टाइम पास है, थोड़ा माइंड खोल देता है, बोरियत होती है जब रात को सोने से पहले आधा घंटा, डेढ़ घंटा, एक घंटा, ये सब चीज़ें यहाँ पे काम करेंगी, इसकी भी बताऊंगा बाद में स्ट्रेटजी। अब देखो, अब सबसे मेन चीज बता रहा हूं, रिवाइज करते टाइम, रिवाइज करते टाइम ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूं, बहुत महत्वपूर्ण ट्रिक। आप जब तैयारी करते हैं तो आपको एक चीज निश्चित रूप से सोचनी होगी कि अपने अंदर एनर्जी को सेव रखना है, यानी ऊर्जा को सेव रखोगे। अगर आपके अंदर ऊर्जा है वो मतलब आपने उसको संरक्षित किया है, उसको बचा के रखा है, तो आप ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, ज़्यादा बेहतर आप कर पाते हैं। दिन भर थके हारे हैं, बोल रहे हैं, बोलने में सबसे ज़्यादा एनर्जी वेस्ट होती है, इधर उधर भाग रहे हैं, भटक रहे हैं, तो उससे ऊर्जा नहीं बचती, तो किताब पढ़ने का मन नहीं होता, ताकत ही नहीं रहेगी तो पढ़ोगे कैसे। कोशिश करना अधिकतम ताकत बचाए रखो। रिवाइज करते समय ध्यान से सुनना जो सेंटेंस बोल रहा हूँ, रिवाइज करते टाइम मुंह कम चलाना, जो मुंह से पढ़ के चला, पढ़ के बोलने की आदत है ना, वो कम करना, इसको साइलेंट रखना, आंखों को देखना, माइंड को उस पर रखना, यानी आंखों से आप किताब देख रहे हो और माइंड को देखना, साइलेंट मुंह रख के पेन पकड़ना हाथ में कि हाँ मैं ये ये चीज़ पेपर में आएगी तो मैं कर लूंगा। सपोज आपने रिवाइज कर रहे हो, आपने कोई नोट्स बना रखा है, जो भी बना रखा है, ठीक है। देखो आपने पूरा क्वेश्चन ऐसे लिखा होता है, मेरे को पता है, आपने ऐसे असहयोग आंदोलन कब हुआ था, आपने पूरा ये लिखा होगा, यहाँ 1920 लिखा होगा, ठीक है। आपने लिखा होगा गांधी जी कब कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, आपने यहाँ 1924 बेलगांव लिखा होगा। ऐसे कुछ आप लोग नोट्स बनाते हैं, आप लोग खुद मानते हैं, ऐसे आपके उत्तराखंड के नोट्स भी होंगे। रिवाइज करते टाइम इतना पूरा सेंटेंस बोलना मत, यहाँ असहयोग आंदोलन कब हुआ था, तुरंत ही पता होना चाहिए कि ये आंखों से देखना है, बस देखना है, तुरंत नजरें भगानी है, बोलना कुछ नहीं है, मुंह बंद रख के इसको तुरंत देखें 1920 और अपनी आत्मा से पूछना कि मैं ये क्वेश्चन कर लूंगा। अपने आपको पता होगा कि जब मैं रिवाइज कर रहा हूँ ये क्वेश्चन मैं कर सकता हूँ, जब पेपर में आएगा ये दिखेंगे। तो कुछ ऐसे टिपिकल चीजें होंगी जो नहीं आपको पता हो रहा होगा, जो लर्न नहीं हो रहा, वहां एक मार्क लगा देना, हल्का सा मार्क कर देना, इस प्रकार से कुछ भी कर सकते हो। और ये कोशिश करना कि ये चीज जो इंपॉर्टेंट है इसको मैं बार बार देखूंगा, इसको रिवाइज करूंगा। जो आपको आती ना, आपका समय किसमें वेस्ट होता है, आपने पूरा नोट्स बनाया होता है, आपको आप इस सेंटेंस को यहाँ से यहाँ पढ़ने तक तो दो सेकंड लगा देते हो, ये पढ़ोगे यहाँ से यहाँ दो सेकंड। पहले दिन तो मैं मानता हूँ फर्स्ट दिन आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन दूसरे दिन तीसरे दिन जब आप इसी चीज को रिवाइज करोगे तो यहां से यहां तक पढ़ने में कितना टाइम वेस्ट होगा बताओ। ऐसे ही आपने इतने बड़े सेंटेंस लिखे होते हैं, ऐसे ऐसे सेंटेंस लिखे होंगे और इसको इतना समय आपको ये बोलने में लग रहा है। फर्स्ट दिन बोलना है, दूसरे दिन से सिर्फ देखना है। तुरंत आंखें, जितनी जल्दी आंखें यहां से यहां तक पहुंचा सकते हो, और दिमाग में चलना चाहिए कि हाँ क्या बोला है, और बोल के नहीं पढ़ना है, ऐसे नहीं कि असहयोग आंदोलन का बहुत है नाइनटीन ट्वेंटी, ऐसा नहीं करना है, ठीक है, बिल्कुल नहीं करना है ऐसा।
तुरंत आंखों से यहाँ जाओ, यहाँ से यहाँ जाओ, आपका क्या होगा, ऊर्जा बचेगी, आपका दिमाग चलेगा, आप पता चल जाएगा कि मैं इस क्वेश्चन को पेपर में कर सकता हूँ, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इस प्रकार से आपको जीएस को सेक्शन को या उत्तराखंड के सेक्शन को रिवाइज करना है और करना है। अब देखो लास्ट में दो लाइन मोटिवेशनल मैं बोलूंगा। जैसे एक बात तो निश्चित है, पीछे नहीं हटना है, हमेशा से कहता हूँ पीछे नहीं हटना है। और एक और बात है, क्रेडिट आपको जाएगा आपकी सफलता का। असफल होते हो तब भी आपको अपने आप में क्रेडिट लेना है, सफल होते हो तब भी क्रेडिट लेना है। मैंने ये जो काम शुरू किया है ये सिर्फ आपकी मदद करने के लिए किया है और बिना किसी कॉस्ट के। और आप लोग जानते हैं आज के समय में मुफ्त में क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता है। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इतने आपको मैं डायरेक्शन देता हूँ, इतना आपको मैं कहता हूँ कि ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, तो इस चीज़ का सम्मान करना, ये मत सोचना कि यार मुफ्त में मिल रही है, सर आएंगे रोज़ वीडियो देते रहे, हमारा क्या चारा, जब मर्जी आए तब देख लेंगे। वास्तव में एक चीज़ है ना, अगर आप थोड़ा भी केयरलेस होते हैं अपने कैरियर के प्रति, आपको बहुत बड़ा झटका लगेगा, याद रखना इस चीज़ को। अगर आप केयरलेस होते हैं, आप हल्का भी उसको लाइटली लेते हैं, तो फ्यूचर में आपको ना बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएंगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ भले ही क्लासेस मुफ्त हैं, इसको एक पेड कोर्स समझिए, इसको मान के चलिए कि आपने कुछ ना कुछ पेड किया हुआ है और आप एक निरंतरता दिखा रहे हैं जैसे मैं दिखा रहा हूँ। क्योंकि होगा क्या, आप अगर जिस दिन भी डिमोरलाइज होंगे, जिस दिन भी आपका पढ़ने का मन नहीं होगा, मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन देख लेना, ये सोचना ये वही इंसान है जिसके साथ आपने कदम रखे हैं, जिसके साथ आपने मंजिल को पकड़ने का रास्ता पकड़ा और जिसके साथ आप चल रहे हैं। अगर ये इंसान सामने आके वीडियो दे रहा है तो आप क्यों सोए हैं? और ये याद रखना, इस इंसान की वीडियो को और लोग भी देख रहे हैं। अगर आप में ये लगता है कि आज मैं नहीं देखता हूँ, उन लोगों के बारे में सोचना जो और लोग देख रहे हैं, जो और लोग प्रॉपरली इसको तैयार कर रहे हैं। क्लासेस मुफ्त हैं, लेकिन क्लासेज आपके लिए बहुत ज़्यादा कीमती होंगी, हमेशा याद रखना। और आप कर सकते हैं, आप करोगे ये भी तय है। जिस दिन आपका सिलेक्शन होता है आगे ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी, कनिष्ठ सहायक, पुलिस, पटवारी, दरोगा, जो भी है आगे जो भी भर्तियां आएंगी, जहां भी आपका सिलेक्शन होगा, क्रेडिट सब आपको जाएगा, ठीक है। मैं खुद व्यक्तिगत तौर पे कहूँगा कि आप ही अपनी मतलब ये लीजिए, आपको ही इससे फ़ायदा हुआ, आपने ही मेहनत की थी और आप ही इसके हकदार हैं वास्तव में, क्योंकि मैं सिर्फ आधे घंटे की वीडियो देता हूँ, आपको समझाता हूँ, मैं कभी क्रेडिट नहीं लूँगा, नहीं मैं कोई लिस्ट जारी करूँगा कि मेरे पढ़ाने से इतने निकले, कोई किसी के पढ़ाने से नहीं निकलता। हम लोग, जैसे मैं निकला, मैं किसी को क्रेडिट थोड़ा ना दूंगा कि मैं किसी के पढ़ाने से निकला। हम लोग ने भी तैयारी की, किसी ने हमें सिखाया, किसी ने हमें बताया ऐसे तैयारी कर, हम बस हमने किया, वही आप लोगों का भी है। आप लोगों को मैं समझा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, इसको फॉलो कीजिए, ठीक है। फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ अगले सेशन में। ध्यान रखना, मेहनत करना, और अगला हरिद्वार जिले का जो वीडियो आएगा कल आएगा, उसको तैयार करने के बाद हम लोग नई दिशा में नई स्ट्रेटजी से आगे बढ़ेंगे। Thank you.